खबर दार्जिलिंग से है। ये घटना दार्जिलिंग जिला के सिलीगुड़ी महकुमा के अंतर्गत पूर्व रंगापानी नारायण ज्योत गांव की है, जहां आम के पेड़ से पूजा की घंटी की आवाज सुनाई दे रही है। काफी दिनों से सुनने में आया है कि उस इलाके के लोगों ने आम के पेड़ से घंटी की आवाज सुनी है, जो कि एक अद्भुत घटना है। गांव के लोगों से जानकारी मिली है कि ये घंटी की आवाज पूरे दिन में तीन बार सुनाई देती है। आम के पेड़ से घंटी की आवाज सुनाई देने पर गांव के कुछ लोगों ने आम के पेड़ की खोजबीन का काम शुरू कर दिया, परंतु गांव के लोग घंटी की आवाज का खुलासा नहीं कर पाए। वहीं उस इलाके के और लोगों से बातचीत करने के बाद यह जानकारी मिली कि घंटी की आवाज़ सुनने के लिए हर दिन आसपास इलाके के लोग उस आम के पेड़ के बाहर इकट्ठा होने लगे हैं। ये घटना को लेकर पश्चिम बंगाल विज्ञान मंच के सभापति शंकर कौर महाशय के साथ फोन पर बातचीत करने के बाद ही पता चली है कि इसी समय पर एक खेती जमीन के कीट पतंग जैसे एक प्रकार के कीड़े भी ऐसी आवाज करते हैं।